मत्रदेश की सतना में नाबालिक के साथ घर में घुसकर दुसकर्म सतना भी से सदालत ने दुसकर्मी को सुनाई दस वर्स की कारावास की सजा 25,000 जुर्माना भी लगाया नमस्कार मेरा नाम है शिवंकुश्वाहा और आप देख रहे हैं दा खबरदान न्यूज मत्रदेश की सतना में नाबालिक के साथ घर में घुसकर्म सतना भी से सदालत ने दुसकर्मी को सुनाई 10 वर्स की कारावास की सजा 25,000 जुर्माना भी लगाया नमस्कार मेरा नाम है शिवंकुश्वाहा और आप देख रहे हैं दा खबरदान न्यूज नाबालिक सिरेप के 1,5 वर्स पुराने मामले में सतना में 501 की PCS अदालत ने अपराधी को 10 वर्स के सस्त्रम कारावास और 25,000 रुपए के अर्थ दंड की सजा सुनाई है विशेश नयाधीस 501 सतना सिल्पातिवारी ने आरोपी रामकरण बागरी तैनैपुरसूत्तम बागरी 49 साल निवासी ग्राम वस्था थाना नागाउद को अलग-अलग धाराव में कारावास और अर्थ दंड से दंडित किया है दोसी पाए गए रामकरण को धारा 450 में 7 वर्ष के सस्रम कारावास और 5,000 रुपे के अर्थ दंड धारा 376 दो आई में 10 वर्ष के सस्रम कारावास और 5,000 रुपे के अर्थ दंड धारा 506 में 3 वर्ष के सस्रम कारावास और 5,000 रुपे अर्थ दंड और धारा 5,000 से पठित धारा 6,501 में 10 वर्ष के सस्रम कारावास और 5,000 रुपए के अर्थ दंड की सजा सुनाई गई है। राज की ओर से जिला भियोजन अधिकारी जोती जैन ने पैरवी की। अभियोजन प्रवक्ता हरी कृष्ण त्रिपाठी एडी पियो ने बताया कि 6 मार्च 2017 को पीड़ता के माता पिता उसके मामा की घर बरहों की निमंत्रम ने चले गए थे। वे घर पर अकेली थी तभी साम लगभग चार बजे आरोपी रामकरण बागरी उसके घर आया और उससे उसके मम्मी पापा के बारे में पूछने लगा। पीड़ता ने उसे बताया कि वे घर पर नहीं है यह सुनकर रामकरण गया नहीं बलकि बाहरी रखी चार पाई पर बैठ गया। आने का दबाव बनाने लगा तब सारी बात उसने अपनी मा को बताई उसने यह भी बताया कि राम करण दो बार पहले भी उसके साथ जवर्दस्ती कर चुका है तब पीरता ने अपने माता पिता के साथ थाना पहुँच कर रिपोर्ट दर्च कराए प्यूरे रिपोर्ट दा का बर्दा अन्यों